हमीरपुल बस अड़े पर सुरक्षा की द्रिस्टी से लगाये के CCTV कैमरे सोपिश बन कर रह गए हैं और सुरक्षा को लेकर तीसरी आंग से की जा रही ही रिकोर्डिंग मात्र आपचारिक तसावित हो रही है क्योंकि पिछले कुछ महीनों से CCTV कैमरे खराब पड़े हुए हैं जानकारिक के अमसाल बस अड़े पर सर के अंदर और बाहर 6 कैमरे लगाए गए हैं लेकिन इन में से कोई भी कैमरा सही रिकोर्डिंग नहीं कर रहा है जिससे बस अड़े पर तीसरी आंग का पहरा नामात रही है हमिरपुल बस अड़े पर शुरक्षा की द्रिस्टी से लगाये के CCTV कैमरे 150 बनकर रह गए हैं और शुरक्षा को लेकर तीसरी आंग से की जा रही रिकोर्डिंग मातर और चार्ग तक साबित हो रही है क्योंकि पिछले कुछ महीनों से CCTV कैमरे खराब पढ़े हुए हैं जानकारी के अनुसार बस अड़े परिसर के अंदर और बाहर शे कैमरे लगाये थी लेकिन इनमें से कोई भी कैमरे से ही रिकोर्डिंग नहीं कर रहा है जिससे बस अड़ा पर तीसरी आंग का पहरा नामातर ही है गौर्ड लब है कि हमिरपूर बस अड़ा में दिन रात हजारों की तादाद में यातरी आवाजा ही करते हैं और लोगों की भीर जमा रहती है ऐसे में कराब पड़े CCTV कैमरों की जिम में छोड़ी हूई स्रक्षा बिवस्ता में भारी चूक हो रही है कई बार लोगों के सामान गुम होने की सूरत में या फिर किसी दूसरी बड़ी गटना के लिए CCTV कैमरों की मदद काम आ सकती है लेकिन CCTV कैमरों में गटिया क्वाल्टी होने से बिवागी परनाले पर सवाल खड़े हो रहे हैं जिसे लेकर स्थानी लोगों में भी गहरा रोश्ट ब्याकत किया है हमें पर बस अड़ा पर बारी बस अड़ा पर लगाए के कैमरों की क्वाल्टी पर कुछ नहीं बता पाए और इतना ही कहा कि अभी और पाँच कैमरे बस अड़ा में लगाए जाएंगे उन्होंने बताया कि जल्द ही खराब होई CCTV कैमरों की रिपेर करवाई जाएगी CCTV लगे हमकी कवरेश के भी देखा है तो क्वाल्टी में जीरो है मोगो अभी अभी इस पे लिए और आगे हमारे पास कैमरे अभी और जाए जाएगे जाएगे वाकि जो है वो लगेंगे कितने दगाई जाएगे जैसे नॐका बीजन क्लियर नहीं है जो आने वाले कैमरे है जो दगांगे आगे छो लगाई जाएगे चैमिक काई है वो भी अच्छी प्वार्टियों में भी प्रीट करने के बाद बगराईगा कैसे कैसे ली है वह मारा अलग डिवार्मेंट रुता है भी एसमडी वो उनको प्रोवाइड करता है उनको रिखता है और उनको लगाता है कारिकर में बक्तु जलै शुर्चर पर काई मलते हैं प्रेक के बाद